Hi everyone, welcome back to the new video. I hope you all are doing great. So friends, आज रिव्यू करेंगे टॉप्स और कुर्तीज़ का। I hope आपको ये वीडियो पसंद आएगा और वीडियो में दिखाए गए सभी प्रोडक्ट्स के परचेजिंग लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट सेक्शन के पिन कमेंट दोनों में मिल जाएंगे। वीडियो अगर पसंद आए तो please like, comment and don't forget to subscribe my channel. आप मुझे Instagram पर भी फॉलो कर सकते हैं, मेरा इंस्टा हैंडल है simpleyetstylish. So without wasting much time, let's get started. So friends, जल्दी से स्टार्ट करते हैं इस फर्स्ट प्रोडक्ट के साथ। ये कुर्ती या फिर Top भी बोल सकते हैं, मैंने पिक किया है हेयर एंड now brand से। मैंडरिन कॉलर के साथ थ्री क्वार्टर स्लीव्स में ये Top आएगा और वेस्ट लाइन पर इसमें गैदरिंग मिल जाएगी। नेक के फ्रंट पर बटन लगे हुए मिल जाएंगे। बहुत ही सिंपल सा सोबर सा ये पीस है और इसका जो प्रिंट है वो काफ़ी प्रिटी है। समर में ऐसे floral prints काफ़ी प्रिटी लगते हैं और अच्छे लगते हैं।
समर के लिए
अच्छा ऑप्शन है और आप इसको ब्लैक जीन्स या ब्लू जीन्स किसी के साथ भी कंबाइन कर सकते हैं, क्योंकि White कलर में ये Top है तो ये किसी के साथ भी इजीली मैच हो जाएगा।
बैक साइड से भी
सेम प्रिंट आपको मिलेगा और जो इसमें साइज़ मैंने पिक किया था वो लार्ज साइज़ था, यानी कि टू टू साइज़ है। हल्का सा सी थ्रू है क्योंकि लाइट कलर है, इस वजह से ट्राजी हो ही जाता है। इसमें आपको स्पेगेटी की नीड पड़ेगी और इसकी जो लेंथ है आपको मेरी हाइट से क्लियर हो रही होगी। मेरी हाइट है फाइव फाइव, तो आपको मेरी हाइट से इसकी लेंथ का आइडिया मिल रहा होगा। पहनने में काफ़ी कंफर्टेबल है और लुक तो आपको देख के समझ में आ ही रहा होगा कि काफ़ी डिसेंट सा इसका लुक है। और इसका जो प्राइस है वो भी काफ़ी affordable है, यानी कि 300 टू 400 इसका प्राइस रेंज आपको देखने को मिलेगा। और इसकी जो कस्टमर रेटिंग है वो भी 4 प्लस है। इसमें आपको एक कलर ऑप्शन और मिल जाएगा, वो है yellow, mustard yellow colour. ये वाले जो पीसेस है ना, ये College के लिए, Office के लिए या फिर डेली यूज़ में भी आप इनको यूज़ कर सकते हो। बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल है, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है, स्किन को इरिटेट करने वाला बिल्कुल भी नहीं है। और समर में ऐसे पीसेस काफ़ी प्रिटी लगते हैं। You can definitely go for these products. ये वाला मैंने एक बार ब्लू जीन्स के साथ भी ट्राई किया था, तो ब्लू के साथ भी इसका लुक काफ़ी अच्छा आ रहा है। इनफैक्ट ब्लू के साथ ही ज़्यादा अच्छा लग रहा है। तो आप अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग इसको किसी भी बॉटम के साथ कॉम्बाइन कर सकते हैं। इवन प्लाजो के साथ भी अच्छा लगेगा अगर आप प्लाजो के साथ कैरी करना पसंद करते हैं समर में तो। ओवरऑल अच्छा पीस लगा। और जो इसका yellow, mustard yellow वाला मैंने बताया, वो मैं काफ़ी टाइम से यूज़ भी कर रही हूँ और मैंने इतना ज़्यादा पहन लिया ना, फिर भी उसकी क्वालिटी एज it is बनी हुई है। काफ़ी अच्छा लॉन्ग लास्टिंग ये प्रोडक्ट है। और मिंत्रा पर कस्टमर रेटिंग भी इसकी 4 प्लस है, यानी कि टॉप रेटेड पीस है। You can definitely go for it. मेरी ओर से भी इस पीस के लिए थम्स अप है। इसके बाद ये वाला Top है ऑल अबाउट you brand से, मैंडरिन कॉलर के साथ। इसमें फ्रंट में वी नेक आपको मिल जाएगा और फ्रंट में इस तरीके से लेस की डिटेलिंग के साथ बटन्स भी देखने को मिल जाएंगे। ऑल ओवर प्रिंटेड है और थ्री क्वार्टर स्लीव्स हैं इसकी। लेंथ इसकी शॉर्ट लेंथ है, आपको देखने से समझ में आ रहा होगा। इसमें ना स्लीव्स के एंड पर बटन्स दिए गए हैं और ये वाला बटन मुझे थोड़ा टाइट फील हो रहा था लगाने पर। इसमें मैंने जो साइज़ लिया था वो मीडियम था और मीडियम साइज़ बॉडी पे परफेक्टली फिटेड है। और स्लीव्स के एंड पर जो बटन्स लगाए हैं वहाँ पर थोड़ा सा टाइट मुझे लग रहा था बटन लगाने के बाद।
पर ओवरऑल इसका लुक जो था वो मुझे काफ़ी अच्छा लगा। पहनने के बाद काफ़ी प्रिटी लुक लग रहा था। कलर भी इसका बहुत ही ज़्यादा सोबर है, सिंपल है और बैक साइड से भी आपको ऐसे गैदरिंग वाला पैटर्न मिलेगा। फैब्रिक इसका कॉटन है, इसलिए पहनने में काफ़ी कंफर्टेबल और ब्रीदेबल है। और इसमें एक कलर ऑप्शन आपको और मिल जाएगा, वो है Sky blue. दोनों ही कलर काफ़ी प्रिटी हैं और काफ़ी कूल हैं और इसकी जो कस्टमर रेटिंग है वो भी फोर प्लस है। डेली वेयर के लिए अच्छा ऑप्शन है या फिर College Office या कहीं आउटिंग में जा रहे हैं तो उसके लिए भी आप इसको चूज़ कर सकते हैं। लुक वाइज तो एकदम से परफेक्ट है और इसे puff sleeves हैं तो थोड़ा सा डिफरेंट भी है। और हाँ, एज सच ट्रांसपेरेंट नहीं है बट लाइट शेड है तो थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा। और जो इसका प्राइस रेंज है वो 600 टू 700 के बीच में आपको मिलेगा। रेंज वाइज मुझे अच्छा लगा और लुक वाइज भी मुझे अच्छा लगा।
पसंद आए तो ट्राई कर सकते हैं।
इसमें आप अपने रेगुलर साइज़ से एक साइज़ डाउन करके परचेज कीजिएगा अगर परचेज करता है तो। इसके बाद दो कुर्ते हैं जो मैंने अनूप ब्रांड से पिक किए थे। इस वाले को देखते हैं पहले ब्लू कलर में, क्योंकि ये मुझे ज़्यादा अच्छा लगा तो इसलिए मैं इसे पहले दिखा रही हूँ। मैंडरिन कॉलर और थ्री क्वार्टर स्लीव्स इसमें मिल जाएंगी, स्ट्रेट शेप में आएगा, फ्रंट में बटन्स की डिटेलिंग मिल जाएगी और इस टाइप वाला पैटर्न आपको पूरी बॉडी में इसमें देखने को मिलेगा। ट्रू टू साइज़ है, ट्रू टू पिक्चर है। इसमें मैंने जो साइज़ वियर किया है ये एक्सल है, क्योंकि ये मेरे सिस्टर ने मंगाया था, इस वजह से ये मुझे लूज़ फिटेड है, यानी कि इसका जो लार्ज साइज है वो मुझे प्रॉपर फिटेड आएगा। आप इसमें अपना ट्रू साइज़ ही लीजिएगा। और ये कुर्ता भी काफ़ी कंफर्टेबल लगा पहनने में। फैब्रिक इसका कॉटन है, ब्रीदेबल है और समर के लिए आप इसको डेफिनेटली चेकआउट कर सकते हैं। सी थ्रू वाला इशू इसमें नहीं है और जो इसका प्राइस रेंज है वो 600 प्लस माइनस आपको देखने को मिलेगा। इस रेंज में मुझे अच्छा लगा। ये वाला कुर्ता ना डेली यूज़ में भी यूज़ हो जाएगा और अगर आप Office गोइंग है, College गोइंग है, डेली आपको चेंज करके पहनने होते हैं तो वहाँ पर भी आप इसको अच्छे से यूज़ कर सकते हैं। इसमें एक साइड पॉकेट भी आपको मिल जाएगी जो अच्छी खासी डीप भी है। मुझे पर्सनली पॉकेट वाले कुर्ते काफ़ी पसंद आते हैं और मुझे लगता है कि सभी को यार यही पसंद आते होंगे ना, क्योंकि पॉकेट तो सभी को चाहिए होती है। देखने से समझ में आ रहा होगा कि कितना सॉफ्ट इसका मटेरियल है। और जो इसकी कस्टमर रेटिंग है वो भी फोर प्लस है, यानी कि टॉप रेटेड ये पीस है। अगर आपको पसंद आए तो आप इसको डेफिनेटली ट्राई कर सकते हैं।
बैक साइड से भी इसमें सेम प्रिंट आपको मिलेगा, आपको देखने से क्लियर हो रहा होगा।
इसके बाद सेम ब्रांड से एक और कुर्ता है, इसका फैब्रिक है विस्कोस Rayon और इसमें भी मैंडरिन कॉलर आपको मिलेगा और थ्री क्वार्टर स्लीव्स मिलेगी। स्लीव्स में रोल अप स्लीव्स वाला पैटर्न देखने को मिल जाएगा। काफ लेंथ में स्ट्रेट हेम के साथ कुर्ता मिलेगा और जो इसका फैब्रिक है मैंने बता दिया विस्कोस Rayon है।
इस तरीके से हल्का सा प्रिंटेड ये कुर्ता मिलेगा और फ्रंट में बटन्स की डिटेलिंग मिल जाएगी। एक साइड पॉकेट इसमें भी आपको मिलेगी।
ये वाला भी ट्रू टू पिक्चर है, ट्रू टू साइज़ है। हालांकि इसमें भी जो मैंने साइज़ वेयर किया है वो एक्सल है, क्योंकि ये भी मेरी सिस्टर ने ही मंगाया था। अगर आप अपने लिए लेते हैं तो अपना ट्रू साइज़ ही इसमें परचेज कीजिएगा। देखने से आपको समझ में आ रहा होगा कि कितना सॉफ्ट इसका फैब्रिक है, यानी कि समर के लिए परफेक्ट मटेरियल है। काफ़ी ब्रीदेबल लगा और स्किन को इरिटेट करने वाला बिल्कुल भी नहीं है।
इसे आप ब्लैक कलर या फिर वाइट कलर के किसी भी बॉटम के साथ मिक्स एंड मैच करके कैरी कर सकते हैं। अब आ जाते हैं इसके प्राइस पर। इसका जो प्राइस है वो भी 600 टू 650 आपको वैरी करता हुआ मिलेगा, प्लस माइनस हो सकता है। काफ़ी लाइट वेट है और डेली वेयर के लिए, College के लिए, Office के लिए अगर आपको कुछ कंफर्टेबल चाहिए और ब्रीदेबल चाहिए समर के लिए, आप इसको डेफिनेटली ट्राई कर सकते हैं। इसके बाद जो लास्ट पीस है ना, ये मेरा काफ़ी फेवरेट है और मैं इसको काफ़ी टाइम से वेयर भी कर रही हूँ। ये बहुत ही ज़्यादा प्रिटी है। ब्रांड है इसका किपेक और Rayon इसका फैब्रिक है। bandhani print में आपको स्ट्रेट Tunic ही मिलेगा। आप इसको Tunic भी बोल सकते हैं या फिर कुर्ती बोल लीजिए। round neck इसमें मिलेगा और थ्री क्वार्टर स्लीव्स मिलेगी। पहनने में काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट है और ब्रीदेबल है, स्पेशली समर के लिए अगर आप देख रहे हैं तो आप इसको डेफिनेटली चेकआउट कर सकते हैं। नेक पर बटन्स की डिटेलिंग मिल जाएगी और पहनने में इतना ज़्यादा कंफर्टेबल है ना कि लगता ही नहीं है कि कुछ पहना है। डेली वेयर के लिए, Office के लिए, College के लिए आप इसको डेफिनेटली चेकआउट कर सकते हैं। इसका कलर, प्रिंट सब कुछ एकदम से परफेक्ट है और ट्रू टू साइज़ है, ट्रू टू पिक्चर है। सी थ्रू तो नहीं है, फिर भी लाइट शेड है तो थोड़ा सा ध्यान आपको रखना होगा। बाकी डेली यूज़ के लिए आप इसको ट्राई कर सकते हैं। लेंथ आपको वीडियो में क्लियर हो गई होगी, मेरी हाइट फाइव फाइव है। आप इसे ब्लू जीन्स या ब्लैक जीन्स किसी के साथ भी कैरी कर सकते हैं। ये ऐसा कलर है कि दोनों पे अच्छा लगने वाला है। इवन आप चाहते हैं तो इसको प्लाजो के साथ भी कैरी कर सकते हैं, क्योंकि समर में ऐसा होता है कि बहुत ज़्यादा गर्मी में जीन्स भी अनकंफर्टेबल लगने लगती है, तो उस केस में आप इसको प्लाजो के साथ भी, लूज फिटेड पैंट के साथ भी कैरी कर सकते हैं। ये वाला तो मेरी ओर से हाईली रिकमेंडेड पीस है, आप इसको डेफिनेटली ट्राई कीजिएगा। सो फ्रेंड्स, ये था आज का छोटा सा हॉल। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो please like, comment and don't forget to subscribe. मिलते हैं नई वीडियो में कुछ नए प्रोडक्ट्स के साथ। Till then bye bye, take care.